बढ़ीट Kelvin है हेलो धिरे श्टुडेंट्स टोडे वी विले स्टुडी अबाट रोमन नमबर्स रोमन संथ्ख्याओ के बारे में देखेंगे पिछले विडियो में हमने लेके 10 cash अब हम 51 से लेके 1000 तक अब देखेंगे तो students वीडियो को सुरू से लेके अन तक देखना है ताकि Roman number में आपको कोई problem ना हो students तो देखे हिंदू Arabic numerals तो आप जानते होंगे 1, 2, 3, 4, etc उसके बाद में हमें हमने 50 तक तो Roman number शीख लिया है अब जगी 50 से आगे हमें सीखना है तो देखे students ये table हमें याद करनी है ये हमें learn करनी है 1 को इस तरीके श्राइट करोगे 5 को V से 10 को X से 50 को L से 100 को C से 500 को D से और 1000 को M से M राइट करेंगे students ये table हमें learn करनी है और हम आसानी से Roman संके लिख सकते हैं students अब देखे 51 का कैसे करते हैं जैसे ये है 51 1 अब 51 को किस तरीके से हम Roman number में change करेंगे 51 क्या होता 50 plus 1 होता है 50 का होता है L और 1 क्या हो गया ये तो students ये हो गया 51 का इस तरीके से आप 51 से लेके 59 ते राइट कर सकते हैं उसके बाद में हम देखेंगे 60 किस तरीके से लिखा जाता है 60 क्या होता है 50 plus 10 होता है 50 को आप L से राइट करोगे और 10 को अक्षिय करोगे तो students ये हो गया 60 और उसके बाद में students हम देखेंगे 70 को किस तरीके से राइट करते हैं 61, 62, 63 इस तरीके से राइट कर सकतें जैसे M61 लिखना हो तो तो आप यह 61, फिर 62, 63 इस तरीके से आप write कर सकते हैं, okay students, I hope आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा, आप देखिए हम करेंगे जैसे 70 को किस तरीके से write करो गया आप, तो यह 70 है, तो यह क्या हो जाएगा, 50 प्लस क्या हो जाएगा, 20 हो जाएगा, तो यह L 50 हो गया, और यह 20, तो यह हो गया, 70, इसी तरीके से हमें 80 write करना है, तो किस तरीके से हम write करेंगे, students, 80 को किस तरीके से write करेंगे, तो यह भी 50 प्लस 30 हो गया, 50 प्लस 10 प्लस 10 यह भी इस तरीके से write करोगे, तो देखिए, कि स्टुडेंट क्या हो गया यह एल होता है 50 का और यह एक्स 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 इस तरीके से आप 80 को राइट कर सकते हैं जैसे आपको राइट करना है 84 तो 84 को आप रोमन संक्यों में किस तरीके से लिखोगे तो देखिए 80 प्लैस 4 तो देखो 80 क्या है सिमट के सी एक से एक स्टीक यह निकाल सकते हैं neटको कि स्टींटे की पहले हमने हें 100 का क्या होता है सी होता है students की यदि small number को left side में लिखेंगे तो वह है बड़े वाले number से क्या हो जाएगा सब्टेक्ट हो जाएगा इसलिए हम 100 का लिखेंगे C और इसके left side में लिखेंगे X तो student इसको किस तरीके से लिखोगे आप इसको लिखोगे बड़ा वाला number C है तो इसको 100 और minus 10 तो यह क्या हो जाएगा 90 तो 90 को हम X से लिखेंगे student तो देखे 90 का क्या होता है Roman number X होता है अब आप 91 से लेके 100 तक असा निशे कर सकते जिसे मालो कि आपको 96 का निकालना तो क्या होता है 90 plus 6 होता है तो 90 का क्या होता है X होता है और 6 का क्या हो गया यह 5 और यह 1 तो यह 96 हो गया इस तरीके से आप 100 तक बहुत आसा निशे कर सकते हो students देखो 101 यह क्या होता है 100 plus 1 होता है तो देखे 100 को C से रेट करोगे और यह 1 ही तो देखिए जैसे मालोग की आपको निकालना है 135 किस तरीके से निकालोगी आप तो देखिए 135 क्या होता है 100 प्लस 35 यह होता है student आप देखो इसको किस तरीके से राइट करोगी आप देखिए 100 का होता है C और 30 का होता है X, X, X और 5 का होता है यह तो इस तरीके से आप 135 कर सकते है इस तरीके से आप कोई भी नंबर 1 से लेके 200 तक निकाल सकते है जैसे मालोगी student आपको निकालनी है 180 9 तो आप इसको किस तरीके से निकालोगी तो यह 180 होता है सकते हैं हंडेट प्लस étी नाइन स्क्रvyet कर सकते तो हंडेट का 59 क्या होता फdert को गया यह 1010 kosten एट इँ गया और यह गया नाइनटी तो यह अतरीन से हमघाएंडरेट चल्ण भी कर सकते हो ऊस्के बाला फेहंडरेड निगुप कर सकते हैं जैसे हमें निकालना है स्टुडेंट जैसे आप 300 ते तो कर सकते हो अब हमें देखना है 400 का क्या होता है चार सुका क्या होता है तो उससे पहले हम 500 का देखेंगे तो 500 क्या होता है डी होता है डी किसका होता है 500 का होता है यानि कि 500 को हम डी से दिनोट करेंगे रोमन क्या लिखेंगे C इसका मीन होता है 500-100 is equal to क्या होता है 400 तो 400 को किस तरीके से लिखेंगे आप इसको लिखोगे C और D CD से लिखोगे 400 को हम CD से denote करेंगे I hope आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रहा होगा तो CD को हम लिखेंगे 400 से ओके स्टुडेंट्स अब देखें स्टुडेंट्स जैसे आपको लिखना है 400-1 इसको कैसे राट करोगे तो यह होता है 400 प्लस वन यह बहुत इजी है रोममन नमबर राइट करना स्टुडेंट्स बस एक बार आपको समझ में आ गया फिर आसानी से आप कर सकते 1 से लेके 1000 तक तो देखिए 400 को किस तरीक से राइट करोगे आप C और D इसको CD से राइट करोगे और 1 हो गया यह तो आप इस तरीके से इसको राइट कर सकते इस तरीके से आप 400 वाल लाइन फूरी कर सकते तो आपको जैसे मालो यहां करना है 496 यह मालो आपको राइट करना है तो देखिए स्टुडेंट्स आप पहले इसका क्या करोगे टुकडे करोगे इसको आप इसको लिखोगे एक्सपेंडेट्स फॉर्म में लिखने से स्टुडेंट्स यह क्या हो जाता है आसान हो जाता है तो देखिए 400 जैसे इसको भी और 90 प्लक्स 6 कर दो अब बहुत इजी हो जाएगा रोमन नमबर में लिखना इसको 400 को आप सीड़ी से राइट करते हो औ आप 90 करते हो अक्सिस से और 6 क्या होता है यह हो गया 6 तो स्टुडेंट्स बहुत ही इजी हो गया है रोमन नमबर आपके लिए इतनी आसानी से हमने कर दिया तो आप 500 तक आसानी से कर सकते हो ॉखके 500 को दी इसे री परजेंट करते है क्वाइब टव्राइड करना तो इसको किस तरीके से राइड करोगे आप 500 प्लैस एड़ा तो 100 का होता है डी और 12 कि राइट साइड वाला एड हो जाएगे इसमें 500 प्लस 100 क्या हो जाए 600 हो गया इस तरीके से आप कर सकते हैं जैसे आपको 700 को डी और सी और सी यह क्या हो गया 700 हो गया जैसे आपको करना 800 को राइट तो किस तरीके से करोगे आप इसको आप राइट करोगे D, C, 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 इस तरीके से आप write करोगे, अब 600 में आप कुछ भी write कर सकते हैं, जैसे मालो कि आपको 652 का निकालना, तो किस तरीके से निकालोगे आप, 600 plus 52, तो 600 का होता है, DC और 52 का क्या होता है, L और ये 2, तो इस तरीके से आप असाने से कोई भी नंबर निकाल सकते हैं, तो 700 ये क्या होता है, 700 plus 89, तो देखिए, 700 का होता है, D, C, C, और 80 का क्या होता है, L, X, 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 और ये, ये होता है, 789 का, बहुत बड़ा लग रहा है, लेकिन बहुत ही easy होता है, अगर एक बार आप सीखे तो बहुत easy हो जाएगा, ये, at 100 को इसी तरीके से आप write कर सकते हैं, उसके बाद में student 900 को लिखने का थोड़ा सा अलग तरीका है, वो आप देखेगा, और समझने का प्रियास कीजिएगा, जैसे पहले हम 1000 का देखेंगे, 1000 को किस तरीके से write करोगी, आप 1000 को M से write करोगी, तो देखे, M यहां लिखेंगे, इसके left side में हम क्या लिखेंगे, इसके left side में लिखेंगे, C, तो देखो student, क्या करना है, मैं 1000 में से हमें 100 क्या करना है, सब्टेक्ट करना है, तो क्या हो जाएगा, 900 हो जाएगा, तो इस तरीके से हम 900 को Roman number में किस तरीके से लिखेंगे, 9001 जैसे 9001 जो आपको लिखना है वो किस तरीके से लिखोगे आप किस तरीके से राइट करोगे तो देखिए 900 प्लस 1 तो क्या हो जाएगा आपको 900 का मलब होता है cm और 1 का हो गया यह तो यह हो गया 9001 इस तरीके से वह कर नती कर सकते हैं लिखे तो देखिए 900 Unix से लेकि इस तरीके से करोगे आप स्टुडिट तो लेखिए 900 work और बहुत ही इसी ओगया ओके स्टूडेंज यह से आपको निकालना है यह 990 का निकालना तो किस तरीके से निकालोगे आप इसको पहले expanded 4 में लिखे लो आप देशे 900 प्लस 90 तो देखे 900 का होता CM और student 90 का क्या होता 90 का होता X और C यह गया 90 का तो बहुत ही आसवान हो गया ओके students अब आपको जैसे student आपको क्या करना एक और देख लेते 900 9 को किस तरीके से लिखो गया तो देखे इसको expanded 4 में राइट कीजिए आप सबसे पहले 900 प्लस 90 प्लस 9 अब देखे बहुत इजी हो जाएगा CM और 90 को लिखेंगी आप XC और 9 को लिखो गया इस तरीके से तो अब बहुत ही इसी हो गया और आपको बहुत ही अच्छी तरीके से रोमन नमबर समझ में आ गये होंगे आप वन से लेके 1000 कोई भी रोमन नमबर आप राइट कर सकते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत बूलिएगा अगर श्टूडेंट्स थांक्यू